अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आज अगर आप इस उलझन में हैं कि आज क्या बनाएं तो ये मज़ेदार से cutlets बनाकर आप अपनी उलझन को करें बाय बाय। Recipe का नाम है Aloo ke Keemay se bhare cutlets। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। यहाँ पर मैंने पाव बगैर हड्डी वाली मुर्गी यानी बोनलेस चिकन को क्यूब्स की शक्ल में काट लिया है। अब इसका मिक्सी जार में कीमा बना लेंगे। बिल्कुल easy तरीका है ये कीमा बनाने का। दिखने में तो आपको ये बिल्कुल पेस्ट लग रहा है, लेकिन जब ये पकेगा तो कीमे की शक्ल इख्तियार कर लेगा। तो मैं इसी तरीके से कीमा बना लेती हूँ। इसी जार में पानी डालेंगे ताकि जितनी भी चिकन जार में लगी हुई है वो पानी के साथ साथ साफ़ हो जाए। पिसा हुआ गरम मसाला, नमक, कुटी लाल मिर्च, पिसी हुई लाल मिर्च, ये सब आधी आधी चम्मच चली जाएंगी। ज़ीरा, कुटा धनिया डेढ़ डेढ़ चाय के चम्मच, डेढ़ चम्मच पिसा हुआ लहसुन अदरक और एक चम्मच पिसी हुई हरी मिर्चें, हल्दी चौथाई चम्मच। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद ढकना लगाकर खुश्क होने तक पकाएंगे। कीमे को पकते हुए पंद्रह मिनट का टाइम हो चुका है, तो चले देखते हैं। अभी भी तकरीबन थोड़ा बहुत जो पानी है उसे खुश्क होने देंगे। Cutlets के लिए एक किलो आलू उबाल कर इसको मैश कर लेंगे। आलू का ज़्यादा इस्तेमाल होगा इसलिए हमने एक किलो आलू लिए हैं। अब आ जाते हैं कीमे की तरफ, जिसमें जाएगा भुना और पिसा हुआ ज़ीरा, पिसी हुई काली मिर्च और चाट मसाला, चाइनीज़ नमक, ये सब चीज़ें आधी आधी चाय की चम्मच जाएंगी। बारीक कटा हुआ धनिया पुदीना, साथ साथ यहाँ जो मैंने अंडे रखे हैं दो अदद, इसमें एक चुटकी पिसी हुई काली मिर्च और नमक डालेंगे। चलिए जी, तो कीमे को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। साथ ही साथ अंडों को फेंट लेंगे और cutlets बनाने के लिए अब आलू के मिक्सचर का एक बोल बना लेंगे। अब इस तरीके से इसको फैलाकर उंगलियों की मदद से थोड़ी सी गहराई करेंगे और कीमा डालकर इस तरीके से कीमे के मिक्सचर को पूरा कवर कर लेंगे। एक तो ये तरीका है और दूसरा तरीका ये है कि इसी तरह आलू के मिक्सचर की एक टिकिया बना लेंगे। कीमा डालकर इसी तरह की दूसरी टिकिया ऊपर लगाकर कवर करके गोल गोल घुमाते जाएंगे ताकि अच्छे से कीमा कवर हो जाए। देखिए कितने अच्छे से टिकिया बनकर तैयार हुई है। अब सारी टिक्कियों पर बारी बारी सूजी की कोटिंग कर लेंगे। Cutlets फ्राई के लिए रेडी हैं। तेल गरम हो चुका है। बारी बारी cutlets को अंडों में डिप करके फ्राई करते जाएंगे। Cutlets को आराम से पहले एक साइड पे पकने देंगे, फिर इसको आराम से दूसरी तरफ पलटा देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। रायता, केचप, मायोनीज जिसके साथ मर्ज़ी आप पेश करें, सभी के साथ बड़े लजीज लगते हैं। एक cutlets काट कर दिखाती हूँ। देखने वाला ज़रूर कहने पर यह मजबूर हो जाएगा कि वाह क्या cutlets बनाए हैं, क्योंकि ये जितना देखने में अच्छा लग रहा है इसी तरह खाने में तो और भी ज़्यादा मज़ेदार और लजीज बना है।
तो इस माह रमज़ान की इफ्तारी में ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अगर आपको मेरी recipe की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ like, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये आपकी तरफ से आपका प्यार और मोहब्बत होती है।
और मुझे अपनी दुआ में याद रखना ना भूलिएगा। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।